जय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल AR DEFENCE CLASS में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है साथियों यहाँ पे एसएससी इंपॉर्टेंट जनरल नॉलेज। जी हाँ फ्रेंड्स, जो कि आपके एसएससी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यहाँ पे एसएससी की कुछ ऐसे क्वेश्चन जो कि आपके सभी एग्जाम में रिपीट हो सकते हैं साथ यहाँ पे। जी हाँ फ्रेंड्स, तो इसलिए मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे टॉप सिक्सटी क्वेश्चन यहाँ पे। जी हाँ फ्रेंड्स, जो कि आपके किसी भी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चाहे आप पीएससी की तैयारी कर रहे हैं, सीएफ की तैयारी कर रहे हैं, यहाँ पे CG Police की तैयारी कर रहे हैं साथियों, साथ साथ अब सही बात करें यहाँ पे हॉस्टल वार्डन की, तो ये क्वेश्चन आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है साथियों। ठीक है, तो आइए हम बिना देरी की ओर अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और अगर आपको दोस्तों यहाँ पे इस क्वेश्चन का टॉप सिक्सटी क्वेश्चन का पीडीएफ चाहिए साथियों तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। और जल्दी से जाइए दोस्तों, टेलीग्राम का चैनल मैंने दे दिया है, वहाँ पे आप जाके यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन में रहने वाला है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, तो आए हम बढ़ते दोस्तों यहाँ पे, तो वीडियो को लाइक करना ना भूलो साथियों। ठीक है, और अपने सभी साथियों की इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। ठीक है, तो आइए बढ़ते दोस्तों, और फर्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सौरमंडल के सबसे ठंडे ग्रह के श्रेणी में आता है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों। ठीक है, तो अगर हम बात की जाए साथियों यहाँ पे सौरमंडल का कौन सा वो ग्रह है जो कि सबसे ठंडे ग्रह के श्रेणी में आता है, तो वो दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए, यानी कि यूरेनस। ओके, आइए साथ यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ये दोस्तों कि खाली स्थान का उपकरण है, ठीक है, जो भूकंप की तीव्रता को मापने में मदद करता है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों, तो इसका राइट आंसर यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, ऑप्शन मैंने दे रखे इसमें मार्किंग स्केल, ठीक है, सिमोग्राफ या फिर रिएक्टर स्केल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी, रिएक्टर स्केल से भूकंप की तीव्रता को नापा जाता है। आपको इसको याद रखना, ठीक है, अगली वीडियो में आपको बता चुका हूँ इसका। ओके, आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन ये है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा लेख शिक्षा के अधिकार से संबंधित है। ठीक है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों। अगर हम बात की जाए दोस्तों यहाँ पे मौलिक अधिकार की, तो टोटल हमको जो है वो छः मौलिक अधिकार प्राप्त यहाँ पे, शिक्षा का, समानता का, ठीक है, स्वास्थ्य का, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे साथ साथ बात करें यहाँ पे विषय स्नातक में, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे तो अगर बात की दोस्तों यहाँ पे शिक्षा के अधिकार से रिलेटेड यहाँ पे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका अनुच्छेद जो है यहाँ पे इक्कीस ए। ओके, आइए दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहे हैं आपका किस बंदरगाह को भारत के पहले हरित बंदरगाह के रूप में जो है वो विकसित कहा जाता है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कमेंट करके आप बता भी सकते हैं हमें। ओके, तो चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे किस बंदरगाह को भारत के हरित बंदरगाह कहा गया है दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा हल्दिया बाग। ठीक है, हल्दिया बाग बंदरगाह इसका राइट आंसर हो जाएगा।
ओके, ऑप्शन नंबर डी के साथ। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये कह रहा है कि किस शैवाल को अंतरिक्ष शैवाल कहा जाता है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों, तो किस शैवाल को अंतरिक्ष शैवाल किया जाता है यहाँ पे, ठीक है, तो इसका राइट आंसर दोस्तों क्लोरेला वल्गरिस, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। ओके, देखते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये है आपका कि नेक्स्ट क्वेश्चन, उस द्वीप का नाम क्या है जो भारत और श्रीलंका के बीच स्थित है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों, तो बेसिकली इसमें पूछा ये क्या साथियों, भारत और जो श्रीलंका के बीच में कौन सा द्वीप है दोस्तों, उसका नाम बताइए यहाँ पे। तो उसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कच्चयुत, ठीक है, कच्चथीव इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका। ओके, आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन ये है कि आपका सबसे पहले जो है भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों, अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पे भारतीय गवर्नर, ठीक है, यानी कि आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर, तो आपके जो है और सी डी देशमुख है। ओके, आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन कहता है, अगला क्वेश्चन है आपकी और बढ़ते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करना ना भूलो दोस्तों, और अपने सभी साथियों की इस वीडियो को शेयर करना ना भूलो साथियों, क्योंकि ये क्वेश्चन आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, Top 60 क्वेश्चन है जो कि आपकी किसी भी एग्जाम में रिपीट हो सकती है दोस्तों, हालांकि ठीक है। अगला क्वेश्चन ये साथियों कि निम्नलिखित में से किस वर्ष मणिपुर राज्य को अपनी पूर्ण आजीविका प्राप्त होती है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों, तो इसमें वर्ष दिया गया साथियों जिसपे आपका मणिपुर राज्य को पूर्ण आजीविका मिली थी यहाँ पे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 21 जनवरी 1972 में। ओके, यानी कि आपका राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा आपका। ओके, आइए अगला क्वेश्चन कह रहे साथियों, कौन सा विटामिन न्यूक्लियन एसिड का, ठीक है, कौन और लाल रक्त को जो है वो कोशिका के निर्माण में मदद करता है? तो आपको विटामिन यहाँ पे दिया है दोस्तों, vitamin B six, vitamin B three या फिर विटामिन बी टेन या फिर विटामिन बी फाइव। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका B vitamin B ten. Okay, आपको याद रखना है इसको। आइए अगला क्वेश्चन साथ ही हमें माध्यम से, ठीक है, जो है यहाँ पे कहा गया दोस्तों, यहाँ पे माध्यम के न तापमान में वृद्धि ध्वनि की गति को कैसे प्रभावित करता है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों, तो इसमें ऑप्शन दी गई, आई ऑप्शन देख लेते हैं। इसमें से गति में कमी होती है, गति बढ़ती है, ठीक है, अपरिवर्तित रहता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ध्वनि की गति को कैसे प्रभावित करती है साथी, तो आपका हो जाएगा गति बढ़ती है इसकी, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका गति बढ़ती है इसका, ठीक है। अगला आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथियों कि चूहों को मारने के लिए निम्नलिखित में से किस रसायन का उपयोग किया जाता है? साथियों आप सभी जानते हैं कि घरों में जो चूहे होते हैं उसे आप दोस्तों यहाँ पे मेडिकल से यहाँ पे दवाई लेकर यहाँ पे उसका इलाज करते हैं साथियों यहाँ पे, ठीक है। तो उस दवाई को क्या कहते हैं साथियों आपको इसमें बताना है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन दे रखा है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं मैग्नीशियम सल्फेट, यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट या फिर जिंक, ठीक है, फास्फाइड या फिर पोटेशियम एल्यूमिनियम सल्फेट यहाँ, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जिंक सल्फेट यहाँ पे, ठीक है। तो आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों, आप जो चूहे मारने की दवाई यूज़ करते हैं साथ ही यहाँ पे, ठीक है, तो रसायन का उपयोग किया जाता है, किस रसायन का, तो जिंक फास्फेट का यहाँ पे उपयोग किया जाता है, आपको याद रखना है नो डाउट यहाँ पे। आइए अगला क्वेश्चन साथियों कि नीचे भारतीय यहाँ पे राज्य दी यहाँ पे, ठीक है, नीचे भारतीय राज्य केंद्र शासित और उनकी जो राजधानियाँ हैं निम्नलिखित विकल्प में से बैगेल जोड़ी का चयन कीजिए। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों यहाँ पे, ठीक है। तो इसमें कहा दोस्तों केंद्र शासित प्रदेश और उनकी जो राजधानी है उनको यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते दोस्तों तेलंगाना, हैदराबाद, असम, दिसपुर या फिर लक्षद्वीप, ठीक है, करत्ती या फिर मध्य प्रदेश लखनऊ यहाँ पे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा साथ ही यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी के साथ मध्य प्रदेश लखनऊ यहाँ पे, ठीक है। मध्य प्रदेश की राजधानी क्या हो जाएगा दोस्तों आपका लखनऊ। ओके, आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये है दोस्तों कि पृथ्वी की आयु की गणना में किस तत्व के समस्थानिक का उपयोग किया जाता है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों, तो किसको यहाँ पे किया जाता है, तो आपके कार्बन को, कार्बन का उपयोग किया जाता है। ओके, आइए साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस वायरस, यहाँ पे देख सकते हैं वायरस राय को, ठीक है, भारतीय रेलवे का जनक कहा जाता है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों, तो यहाँ पे ऑप्शन दी गई दोस्त, यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉर्ड डफरीन, ठीक है, लॉर्ड डलहौजी या फिर लॉर्ड हार्डिंग या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। अगर बात की जाए दोस्तों भारतीय रेलवे का जनक किसे कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाए दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी के साथ, यानी कि लॉर्ड डलहौजी को कहा जाता है। ओके, आइए आपका अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे, तो वीडियो को लाइक करना ना भूले दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। और चैनल को जो सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो जल्दी सब्सक्राइब कीजिए, तो आपको दोस्तों आपको ऐसे रिलेटेड जीके आपको मिलते रहे दोस्तों आपके एग्जाम से रिलेटेड यहाँ पे, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन ये है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सी चिली की मुद्रा है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, तो इसका राइट आंसर आप देख सकते हो दोस्तों पेसो। ओके, आइए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं साथियों। अगला आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि लखनऊ से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता कौन था? ठीक है, इसका राइट आंसर यहाँ पे आप देख सकते हैं तात्या टोपे, रानी लक्ष्मीबाई, नाना साहेब या फिर बेगम हजरत महल यहाँ पे, ठीक है। तो अगर बात की दोस्तों लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन की जो विद्रोह था उसका नेता कौन था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बेगम हजरत महल, इसका राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, आपको इसको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन साथियों यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, तो थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना करने वाला प्रसिद्ध नेता कौन है, आपको इसमें बताना है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो थियो, ठीक है, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना स्वामी विवेकानंद, ठीक है, सैयद अहमद खान या फिर एच पी ब्लावत्स्की या फिर अल्तमा राय पांडुरंग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा साथियों आपका ऑप्शन नंबर की बात करें तो आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा, यानी कि एच पी ब्लावत्स्की, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपके इसी के साथ चला जाएगा। ओके, आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि क्वांटम यहाँ पे देख सकते हैं क्वांटम थ्योरी ऑफ रेडिएशन का आविष्कार किसने किया था। तो यहाँ पे आप देख सकते दोस्तों यहाँ पे Niels Bohr, Planck, Rutherford, J J Thomson यहाँ पे। तो अगर हम बात की जाए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, क्वांटम यहाँ पे थ्योरी ऑफ रेडिएशन की, तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा बी के साथ प्लैंक ने किया था। ओके, आइए अगला क्वेश्चन उसके ओर बढ़ते साथ ही यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि विश्व का सबसे बड़ा पठार कौन सा साथी यहाँ पे, ठीक है। तो विश्व की अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पे पूरे वर्ल्ड के सबसे बड़ा पठार कौन है, तो तिब्बती पठार है, आपको याद रखना है इसका, ठीक है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका कि नेक्स्ट क्वेश्चन में कि निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा तत्व हवा में एक प्रमुख अनुपात में मौजूद है, ठीक है। तो अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हवा में कौन कौन से यहाँ पे मौजूद है गैस यहाँ पे, तो आपको याद है ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या आर्गन। ओके, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर नाइट्रोजन, ठीक है। आप सभी जानते हो दोस्तों जो कि इन तत्वों में से कौन सा तत्व जो हवा में एक प्रमुख अनुपात में मौजूद है, तो वो है नाइट्रोजन। ओके, आइए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और अपने सभी साथियों को इस वीडियो को शेयर करना ना भूले दोस्तों, ताकि ये वीडियो Top 60 क्वेश्चन होने वाले हैं आपका, ठीक है। यहाँ पे तो आइए हम बिना देरी के और अपने क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं साथियों, जिसमें से हमारा यहाँ पे देख सकते दोस्तों इक्कीसवां क्वेश्चन ये कहता है कि निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी बैंकॉक है और रबर का प्रमुख उत्पाद है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों, इसमें दो क्वेश्चन पूछे गए साथियों, आपको ध्यान से देखना है इसको, ठीक है। तो इसमें पूछा पहला ये गया है कि निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी बैंकॉक है, पहला, ठीक है, और साथ साथ दोस्तों रबर का प्रमुख उत्पाद है, आपको बताना है, ठीक है, यानी कि बैंकॉक की राजधानी भी है और रबर का उत्पादक भी है, ठीक है। तो थाईलैंड, चीन, ब्राज़ील या फिर घाना, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका थाईलैंड, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा, नो डाउट। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका चट्टान में उत्तल उत्तल को यहाँ, ठीक है, इसमें चट्टान में उत्तल को क्या कहा जाता है साथ ही यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, सिंकलाइन, ठीक है, क्रिस्टलाइन या फिर एंटीलाइन या फिर उपरोक्त से कोई नहीं यहाँ पे, ठीक है। तो अगर बात की दोस्तों यहाँ पे चट्टान में उत्तल को क्या कहा जाता है तो एंटीलाइन कहा जाता है, आपको इसको याद रखना है, ठीक है, जो कि आपकी ज्योग्राफी से पूछा जा सकता है इसको। ओके, और अगला क्वेश्चन साथियों यहाँ पे कि सतलुज यहाँ पे देख सकते हैं, सतलुज नदी का का ऋग्वैदिक नाम क्या है? आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथ होगी जो सतलज है यहाँ पे, ठीक है, और उसका आपको ऋग्वैदिक नाम बताना है, ठीक है। ऋग्वैदिक काल में दोस्तों इस सतलुज नदी का नाम क्या था यहाँ पे, ठीक है, सरस्वती, कुंभा, सिंधु या फिर सुदुंद्री, ठीक है। तो उसका राइट आंसर आपके ऑप्शन में डी के साथ जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे आइए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि इटली की राजधानी रोम निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है यहाँ पे? तो आप सभी जान दोस्तों इटली की जो राजधानी है वो रोम है, ठीक है, वो किस नदी पर स्थित है साथियों यहाँ पे? टेम्स, तिबर, एनवा या फिर टाइम, ठीक है। तो बात की दोस्तों इटली की राजधानी रोम जो है वो आपकी तिबर नदी पर स्थित है, आपको याद रखना है, ठीक है। आइए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अगला क्वेश्चन दोस्तों, ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर काम करता है? साथियों आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है, प्रकाश का अपवर्तन, ठीक है, प्रकाश का अपवर्तन या फिर पूर्ण अपवर्तित परिवर्तन या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपके ऑप्टिकल फाइबर के सिद्धांत से काम करता है। ओके, आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि गन्ने की लाल जड़ के लिए कौन सा कवक जिम्मेदार है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों यहाँ पे। तो साथियों यहाँ पे ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके कि गन्ने के लाल जड़ के लिए कौन सा कवक जिम्मेदार है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए साथ यहाँ पे देख सकते हैं मैग्नापोर्थ ओरेजा या फिर पुनिकिया या फिर पाइथियम डिवायन या फिर केलोट्रेशन या फिर फस्टल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी के साथ, यानी कि कोलेस्ट्रोशियम या, या फिर परफेक्ट, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपके डी के साथ, जो कि गन्ने की लाल जड़ के लिए जिम्मेदार कवक है। ओके, आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका कि प्रधानमंत्री के कर्तव्य संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आते हैं? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथ यहाँ पे। तो अगर हम बात की दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री के कर्तव्य संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आते हैं दोस्तों, तो अनुच्छेद आप यहाँ पे देख सकते हैं, अनुच्छेद नंबर यहाँ पे अठहत्तर यहाँ पे, ठीक है, नो डाउट। आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं कि न्यूजीलैंड की खोज करने वाला पहला यूरोपीय यात्री कौन था? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथ यहाँ पे। तो अगर बात की दोस्तों न्यूजीलैंड की खोज करने वाला पहला यूरोपीय यात्री कौन था यहाँ पे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि हाबिल तस्मान इसका राइट आंसर हो जाएंगे, जो कि न्यूजीलैंड के खोज करता है। ओके, आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारत में रबी के मौसम में निम्नलिखित में से कौन सी फसल काटी जाती है? ज्वार, गेहूं, कपास या जूट। यहाँ पे तो अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पे भारत की, भारत के रबी के मौसम में कौन सी फसल काटी जाती है, तो आप सभी दोस्तों जो जो इंडिया से हैं ये क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे कमेंट करके ज़रूर बताया गया कि रबी के मौसम में कौन सा फसल काटी जाती है। ओके, आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ठीक है, बुलेट प्रूफ खिड़कियों में किस फाइबर का उपयोग किया जाता है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथ यहाँ पे, तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट साथियों कि बुलेट प्रूफ खिड़कियों के लिए किस फाइबर का उपयोग किया जाता है? लाइनोन, ठीक है, लाइनोन सिक्स सिक्स का, या फिर यहाँ पे टेरिलीन का, या फिर पॉलीकार्बोनेट का, या फिर किल्वर का। तो इसका राइट आंसर आपको सी के साथ जाएगा दोस्तों, ऑब्वियसली यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट का। ओके, आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि किस भारतीय राज्य की सबसे लंबी तटरेखा है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथ यहाँ पे कि किस भारतीय राज्य की यानी कि भारत की किस राज्य की सबसे लंबी तटरेखा है यहाँ पे? आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, गुजरात यहाँ पे। तो इसका राइट आंसर हो दोस्तों आपका गुजरात का जो है तटरेखा बहुत ही लंबी है, आपको याद रखना है इसका। ओके, आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि आपका निम्नलिखित में से किस प्रतिष्ठित व्यक्ति को सबसे पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट साथ यहाँ पे। तो अगर बात की जाए व्यक्तियों में सबसे पहले, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आशापूर्णा देवी, ठीक है, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर जाएगा बी के साथ, ठीक है, जो कि प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। ओके, आइए अगला क्वेश्चन साथियों कि निम्नलिखित में से कौन सा कर प्रत्यक्ष कर नहीं है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों यहाँ पे आयकर, संपत्ति कर, माल और सेवा कर, या फिर मूल्यवर्धित कर यानी कि वोट। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑब्वियसली से माल और सेवा कर, जो कि अब प्रत्यक्ष कर नहीं है, ठीक है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि किस घटना के कारण, किस घटना के कारण आकाश का रंग नीला होता है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों यहाँ पे, ठीक है, तो आपको बताना चाहती हूँ कि आकाश का रंग नीला क्यों होता है, ठीक है। प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का प्रकीर्णन, या फिर प्रकाश का परावर्तन, या फिर प्रकाश का अपवर्तन यहाँ पे, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथियों कि आकाश का रंग नीला होता है किस घटना के कारण यहाँ पे। तो इसका राइट आंसर मैं आपको बता दूं साथियों, आपका ऑप्शन नंबर जाएगा बी के साथ, यानी कि प्रकाश का प्रकीर्णन, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपके बी के साथ जाएगा। ओके, आइए साथ यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि प्रसिद्ध पुस्तक the God of small things के लेखक कौन है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों यहाँ पे, ठीक है। तो अजीता यहाँ पे देख सकते हैं, अनीता देसाई, ठीक है, जेवियर मोरो या फिर चित्र सुब्रमण्यम या फिर अरुंधति राय, ठीक है। तो गॉड ऑफ, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे स्मूथ थिंग्स इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके लेखक जो है वो आपके ऑप्शन नंबर डी के साथ यानी कि अरुंधति राय इसके लेखक हैं। ओके, और साथ यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन यह है कि भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम से पंचायतों की शुरुआत की गई थी? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों, तो आपको बताना है यहाँ पे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाए दोस्तों आपका तिहत्तरवा, ठीक है, तिहत्तरवा संशोधन के। आइए दोस्तों यहाँ पे अगला क्वेश्चन ये है कि मैक्सिको की खाड़ी और अटलांटिक महासागर किस जल डमरुस्थल में जुड़ते हैं यहाँ पे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ, या इनके फ्लोरिडा। ओके, आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन ये है कि ध्वनि की पिंच तरंग के किस गुण पर निर्भर करता है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथ यहाँ पे, ठीक है, तरंग दैर्घ्य या फिर आवृत्ति या फिर आयाम, जिसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आवृत्ति, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी के साथ, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका, ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों टेलीग्राम, यहाँ पे कहा गया दोस्तों कि टेलीग्राम के संस्थापक कौन हैं, ठीक है, आप सभी जानते हैं दोस्तों टेलीग्राम के संस्थापक, ठीक है, तो टेलीग्राम के जो संस्थापक है वो कौन है? ब्रायन एनक्ट या फिर केविन भारती मित्तल या फिर जॉन कॉम या फिर पावेल ड्यूरोवा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टेलीग्राम के जो संस्थापक के साथ यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी के साथ पावेल ड्यूरोव इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि टेलीग्राम के संस्थापक हैं। ओके, आइए दोस्तों यहाँ पे अगला क्वेश्चन ये है कि अगला क्वेश्चन ये है कि आपका चालीसवां क्वेश्चन में कहा यह गया है कि निम्नलिखित का मिलान करें, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन ये क्या है, परियोजनाओं का नाम, ठीक है, नदी, यहाँ पे परियोजनाओं का नाम बताना है और नदी बताना है इसमें से, ठीक है। हीराकुंड बहुउद्देशीय परियोजना, ठीक है, चंबल, और दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन ये दिया गया है नागार्जुन सागर बहुउद्देशीय परियोजना, ठीक है, सेकेंड यहाँ पे चिनाब, और दोस्तों थर्ड ये है आपका राणा प्रताप सागर बांध जो है, थर्ड कृष्णा या फिर सल्लान परियोजना महानदी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, आपका ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपके बी के साथ चला जाएगा दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर आपके बी के साथ। ओके, आइए दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा यह गया आपका इकतालीसवां क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। इस वीडियो का आपका इकतालीसवां क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। सौरमंडल में किस ग्रह को भोर का तारा कहा जाता है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों, ये क्वेश्चन दोस्तों आपने ज़रूर सुना होगा अपने दादा परदादा से यहाँ पे, ठीक है, कि भोर का तारा दोस्तों इससे रिलेटेड आपको कोई भी यहाँ पे कहावत सुनने को मिली होगी, ठीक है। तो भोर का तारा किसे कहा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा शुक्र को, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपके सी के साथ चला जाएगा, नो डाउट। आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन ये है कि भारतीय संविधान के जनक के रूप में किसे माना जाता है? तो किसे माना जाए दोस्तों, जो है आप सभी जानते हैं को, doctor B R Ambedkar ji. Okay, आपका ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा। ओके, आइए साथियों अगला क्वेश्चन ये है कि नीले रंग का कांच किस पदार्थ को मिलाकर प्राप्त किया जाता है? तो अगर हमको साथियों नीले रंग का कांच चाहिए तो किस पदार्थ को मिलाकर प्राप्त करेंगे दोस्तों? तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑप्शन नंबर जाएगा आपका, आप यहाँ पे देख सकते हैं राइट आंसर हो जाएगा कोबाल्ट ऑक्साइड से हमको प्राप्त होगा दोस्तों। यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए के साथ चला जाएगा। ओके, आइए साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी परियोजना मन्नार की खाड़ी और पाक जलमंडल को स्थिति को जोड़ती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा सी के साथ, ठीक है, सेतु समुद्रम परियोजना। ओके, ऑप्शन नंबर आपके सी के साथ चला जाएगा, नो डाउट। आइए साथियों अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यह है कि वीडियो को लाइक करना ना भूलो साथियों यहाँ पे, ठीक है। ये क्वेश्चन आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल जल्दी से ज्वाइन कीजिए साथियों। इसका पीडीएफ दोस्तों मैं जल्दी से शेयर कर दूंगा, तो जल्दी से यहाँ पे ज्वाइन कीजिए वहाँ पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन यह साथियों को कौन सा उपदेव कला और संगीत से संबंधित है? तो दोस्तों आपका गंधर्ववेद, ठीक है, गंधर्ववेद इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों कि निम्नलिखित में से किसने स्टेथोस्कोप की खोज की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों यहाँ पे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो दोस्तों रेने लेनेक, ठीक है, जो कि स्टेथोस्कोप की खोज की थी। ओके, आइए अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथियों आप सभी के लिए कि निम्नलिखित में से किस झील से व्हाइट नील नदी का उद्गम होता है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका विक्टोरिया नदी, ठीक है, विक्टोरिया झील इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन यह है कि भारतीय अंगूर प्रसंस्करण, ठीक है, प्रसंस्करण बोर्ड कहाँ स्थित है? तो बात करें भारतीय अंगूर की तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पुणे, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए के साथ चला जाएगा, नो डाउट। आइए साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि नीली क्रांति प्रमुख रूप से किस उत्पादन का उत्पादन बढ़ाने पर केंद्रित है? तो जूट, दूध, प्याज या फिर मछली। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों नीली क्रांति जो है वो मछली से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी के साथ, यानी कि मछली। ओके, आइए दोस्तों आपका पचासवां क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से किस मिसाइल को स्वदेशी रूप से विकसित हवा से हवा में मारने वाली मिसाइल के रूप में जाना जाता है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नाग, शौर्य, निर्भय, एस्ट्रा। तो इसका राइट आंसर दोस्तों हवा में हवा से मारने के लिए यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर डी के साथ एस्ट्रा। ओके, आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि विश्व पर्यावरण दिवस दुनिया भर में हर वर्ष खाली स्थान को मनाया जाता है। तो अगर विश्व पर्यावरण दिवस अगर बात की जाए दोस्तों, आप सभी जानते हैं 5 जून को जो है वो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। ओके, आइए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन ये है कि आपका जो है, ठीक है, एफ आई सी सी आई का फुल फॉर्म बताइए यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे कहा गया दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एफ आई सी सी, यहाँ पे देख सकते हैं इसका राइट आंसर है दोस्तों आपका federation of India chambers of commerce and industry, ठीक है, इंडस्ट्रीज, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर इसमें हो जाएगा दोस्तों आपका, ठीक है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि इस जगह को, किस जगह को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर, ठीक है, मैनचेस्टर भी कहा जाता है, दिए गए विकल्प में से इसे पहचानिए, ठीक है। तो यहाँ पे दिए गए विकल्प दोस्तों आपको चार विकल्प यहाँ पे दिए गए हैं, इसमें ऐसे आपको बताना है कि दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है। तो यहाँ पे मदुरई, ठीक है, मदुरई या फिर कोयम्बटूर या फिर बेंगलोर या फिर तिरुवनंतपुरम यहाँ पे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑब्वियसली कोयम्बटूर इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि दक्षिण भारत का मैनचेस्टर भी कहा जाता है। ओके, आइए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि विश्व की जनसंख्या का लगभग कितना भाग भारत में निवास करता है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो कि एसएससी की जो अभी दिल्ली पुलिस की एग्जाम हुई तो उसमें रिपीट पूछा गया था कि विश्व की जनसंख्या का लगभग कितना भाग भारत में निवास करता है यहाँ पे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों एक तिहाई, दो चौथा, यहाँ पे एक चौथा या फिर एक पाँच छठा। तो इसका राइट आंसर हो जाए दोस्तों आपका एक छठा, ठीक है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि डेलिस्मर, ठीक है, डेसिबल जो है किसकी इकाई है? तो डेसिबल किसकी इकाई है दोस्तों? ध्वनि की इकाई है, आपको याद रखनी इसको, बहुत ही इंपॉर्टेंट फिजिक्स का क्वेश्चन है। ओके, आइए क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से कौन सी ट्रेन भारत की पहली, ठीक है, प्रमाणी आई एस ओ, ठीक है, 9001 ट्रेन है यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं आपका मुंबई दिल्ली शताब्दी एक्सप्रेस या फिर मगध एक्सप्रेस, भोपाल एक्सप्रेस या फिर एपी एक्सप्रेस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी के साथ भोपाल एक्सप्रेस जो है, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन यह है कि केंद्रीय, ठीक है, चमड़ा अनुसंधान संस्था यानी कि सी एल आर आई कहाँ पर आधारित है यहाँ पे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर वाराणसी, चेन्नई, हैदराबाद, कानपुर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका चेन्नई, ठीक है।
अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट कि एक दिसंबर को दुनिया भर में खालिस्तान के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। तो एक दिवस किसके रूप में मनाया दोस्तों यहाँ, ठीक है दोस्तों यहाँ पे किसके रिमेंबर में यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं विश्व स्वास्थ्य दिवस, विश्व एड्स दिवस, विश्व मानवता अधिकार या फिर विश्व आवास दिवस, ठीक है। तो अगर बात की दोस्तों यहाँ पे एक दिसंबर को, तो आप सभी जानते हैं कि एक दिसंबर को जो है वो विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। ओके, आइए दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि the algebra of infinite justice नामक पुस्तक किसने लिखी थी यहाँ पे? तो वीरमा सेठ, रोहिंटन मिस्त्री या फिर अनुराग माथुर या फिर अरुंधति राय यहाँ पे। तो उसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अरुंधति राय, अरुण अरुंधति इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी के सेंस यहाँ पे। ओके, आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि मानस बाघ अभयारण्य कहाँ है? वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट दोस्तों, मानस बाघ अभयारण्य कहाँ है यहाँ पे? तो असम में है दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी के साथ। ओके, यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बी के साथ, यानी कि आपका अभयारण्यम प्रदेश असम यहाँ पे। ओके, ठीक है फ्रेंड्स, ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट सिक्सटी क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। और साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँ दोस्तों इसमें जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट आते हैं दोस्तों। और मैं आपको दोस्तों और कुछ क्वेश्चन बताऊंगा जो कि आपके वन लाइनर क्वेश्चन ये होने वाले हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों वन लाइनर क्वेश्चन में कहा गया है कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अमेरिका के किस शहर पर परमाणु बम गिराया था। आप सभी जानते हैं दोस्तों कि विश्व जो है द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अमेरिका ने जो वो हिरोशिमा और नागासाकी में परमाणु बम गिराया था, जिसका प्रभाव अभी भी है साथियों यहाँ पे आप सभी जानते हैं यहाँ पे, ठीक है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रिमा इराक के सम्राट नादिर शाह ने दिल्ली पर आक्रमण कब किया था? तो उन्नीस सौ उनतालीस में जो है वो ईरान में सम्राट नादिर शाह ने दिल्ली पर आक्रमण किया था। ओके, आइए दोस्तों चलते चलते सभी क्वेश्चंस के यहाँ पे आप क्लियर करते चलेंगे, ठीक है। संविधान की किस अनुसूची में बाईस भाषाओं का मेंशन किया गया है दोस्तों? अगर बात की जाए दोस्तों भारतीय संविधान में बाईस भाषाओं का मेंशन किस में है, तो दोस्तों आठवीं अनुसूची में इसका मेंशन किया गया है। ओके, अगर बात की दोस्तों अगले क्वेश्चन ये है कि राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितना होता है, तो राज्यसभा के सदस्य का छः वर्ष होता है, आपको इसको याद रखना है। ओके, आइए अगला क्वेश्चन दोस्तों, ठीक है, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कब की थी दोस्तों? यहाँ पे आप देख सकते हैं थियोसोफिकल सोसाइटी की जो स्थापना जो है दोस्तों आपका अठारह सौ बयासी ईस्वी अडयार मद्रास में की गई थी। ओके, आइए अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट साथियों कि भारतीय लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन बने थे? तो भारतीय लोकसभा के पहले अध्यक्ष जो जो कि जी वी मावलंकर बने थे।
ओके, अगला क्वेश्चन दोस्तों, युवा बंगाल आंदोलन के नेता कौन थे? तो युवा बंगाल आंदोलन के नेता जो है वो हैं जी विवियन डेरोजियो थे यहाँ पे। ओके, आइए अगला क्वेश्चन दोस्तों, कुका आंदोलन किसने चलाया था? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों, कुका आंदोलन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके सभी एग्जाम्स के लिए। तो कुका आंदोलन किसने चलाया दोस्तों? तो गुरु राम सिंह ने चलाया था, आपको इसको याद रखना है कुका आंदोलन। ओके, अगला क्वेश्चन दोस्तों, राम मनोहर राय को किसने युग दूत कहा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे राम मोहन राय को जो है वो सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। ओके, आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन ये है कि अगर भारत में कब, ठीक है, भारत में कब पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषणा की गई? तो जो है दोस्तों आपका उन्नीस सौ बासठ में, आपको याद रखना है, जो कि भारत की पहली आपातकाल स्थिति के साथ है उन्नीस सौ बासठ, आपको याद रखना है इसको। ओके, सो दोस्तों आपको क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों मैं चाहूँगा अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए दोस्तों सिक्सटी क्वेश्चन प्लस का, तो दोस्तों जल्दी से जाइए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए। और जो जो चैनल पे नए हैं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है फ्रेंड्स। और अपने सभी साथियों के इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, ठीक है। तो आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाता रहूँगा फ्रेंड्स। तब तक के लिए मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम।